हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस चैप्टर का सेकंड वीडियो लेक्चर लेके आए हैं जिसका हेडिंग है defects of vision and its correction. ठीक है, तो आज हम कुछ डिफेक्ट्स की बात करेंगे, आइज़ के अंदर कौन-कौन से डिफेक्ट्स हो सकते हैं और उनके Correction की बात करेंगे। ऑप्टिक्स का यूज़ करके, मींस लेंसेज का यूज़ करके हम उनको जो भी डिफेक्ट्स हैं उनको करेक्ट करने के लिए जो भी हमें लेंस यूज़ करना पड़ेगा उसकी बात करेंगे। तो लास्ट क्लास में हमने human eye के बारे में इसका स्ट्रक्चर और फंक्शंस पढ़े थे अलग-अलग पार्ट्स के। उसके बाद हमने एक इंपॉर्टेंट हेडिंग पढ़ी थी पावर ऑफ एकोमोडेशन ना। तो पावर ऑफ एकोमोडेशन किसका? लेंस का। तो लेंस के साथ कौन जुड़ी होती है? सिलियरी मसल्स जुड़ी होती हैं। सिलियरी मसल्स के मूवमेंट के कारण, ठीक है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट होती है, ठीक है, या फिर एक्सपेंड करती है, उसके अकॉर्डिंग लेंस का मूवमेंट होता है और वो क्या करता है, हमें पावर ऑफ अकोमोडेशन, जो लेंस होता है आई लेंस, उसकी पावर क्या करती है, चेंज होती रहती है। जैसे ये हमारा लेंस है, ठीक है, तो लेंस के साथ में जो भी हमारी ये मसल्स कनेक्टेड होती हैं, तो ये मसल्स के मूवमेंट के कारण ये लेंस का क्या होता है, शेप बदलता है। तो इस लेंस की शेप के कारण क्या होता है, इस अलग-अलग इसका क्या होता है, फोकस पॉइंट शिफ्ट होता रहता है। और उस फोकस पॉइंट का चेंज होना, फोकल पॉइंट का चेंज होना ही हम अलग-अलग पावर्स की बात करते हैं, क्योंकि जो पावर हम डिफाइन करते हैं वन अपॉन एफ से ही डिफाइन करते हैं ना। तो आपने ऑप्टिक्स में पढ़ा भी होगा। अच्छा, तो सिलियरी मसल्स जो होती है, सिलियरी मसल्स ही एक्चुअली में लेंस को क्या करती है, हमारी कंट्रोल करती है। अब क्या रहता है कि इसके अंदर जो डिफेक्ट्स की बात करेंगे, वो डिफेक्ट्स आता क्यों है? डिफेक्ट्स काफ़ी चीज़ों के कारण आ सकता है। हो सकता है सिलरी मसल्स वीक हो, हो सकता है इस लेंस के अंदर ही कोई दिक्कत हो। और इसके बाद में जो हमने शेप की बात की थी, इसको हम आई बॉल बोलते हैं, ठीक है। हो सकता है जिस आई बॉल का जो साइज़ होता है उसमें भी दिक्कत हो। तो तीन फैक्टर्स के कारण हमारे अलग-अलग डिफेक्ट्स आते हैं, ठीक है। तीनों जो हम डिफेक्ट्स बात करेंगे उसमें सारे फैक्टर्स बैठते हैं, अलग-अलग फैक्टर्स के अकॉर्डिंग अलग-अलग डिफेक्ट्स होते हैं। तो अगर हम फैक्ट्स जो बात करें इनके कौन-कौन से डिफेक्ट्स होते हैं, उसको हमने तीन पार्ट में मेनली कैटेगराइज किया है। पहले को बोलते हैं मायोपिया, ठीक है, दूसरे को बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है, तीसरे को बोलते हैं प्रेसबायोपिया। होता क्या है? होता ये है कि मायोपिया के अंदर, ठीक है, और हाइपरमेट्रोपिया के अंदर एक मेन डिफरेंस है। मायोपिया को हम, मायोपिया के अंदर एक पर्सन होता है वो दूर की चीज़ नहीं देख सकता, ठीक है, दूर की चीज़ सही से नहीं देख सकता और पास की चीज़ सही से देख सकता है, इसलिए उसको नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं, ठीक है। हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है, वो पर्सन, ठीक है, पास की चीज़ सही से नहीं देख सकता, दूर की सही देख, सही देख सकता है, ठीक है। तो दूर की अगर वो सही से देख सकता है, ठीक है, तो उसको फार साइटेडनेस बोलते हैं।
ठीक है। और प्रेसबायोपिया एक बिल्कुल अलग डिफेक्ट है। इसके अंदर पर्सन क्या करता है, उसकी पर्सन की एज के कारण क्या होता है, उसके दोनों डिफेक्ट्स के कॉम्बिनेशन आ जाते हैं उसको, ना तो उसको पास का सही दिख पाता ना उसको दूर का सही दिख पाता, तो उसके लिए अपने अलग टाइप का लेंस यूज़ करते हैं। तो ये क्या होता है, इस, इस केस के अंदर उसको दोनों नियर साइटेडनेस और फार साइटेडनेस दोनों हो जाती हैं, तो दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाता है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक एक करके इन तीनों को स्टडी करेंगे और तीनों के कॉरस्पॉन्डिंग देखेंगे कि क्या-क्या जो हमें करेक्शन मेथड है वो अपनाना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला देख लेते हैं मायोपिया के कॉरस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो पहला अगर हम केस लें मायोपिया, तो मायोपिया में मैंने क्या बताया, मायोपिया के अंदर जो एक पर्सन होता है वो पास की चीज़ तो सही से देख पाता है लेकिन दूर की चीज़ नहीं देख पाता। जनरली जो आई डिफेक्ट्स की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा दुनिया के अंदर पेशेंट्स हैं वो मायोपिया के ही हैं। मतलब हमने देखा होगा कि किस हर लगभग पर्सन्स को यही दिक्कत आती है कि उसको दूर का चीज़ वो सही से नहीं देख पाता, लेकिन पास का देख पाता है, पास का देख पाता है, इसलिए उसका नाम नियर साइटेडनेस है, ठीक है। तो यही नाम इसी से याद रखना कि मायोपिया वाले पर्सन को दूर की चीज़ नहीं दिखती, पास की चीज़ सही से दिखती है, इसका नाम उसका नियर साइटनेस है। और हाइपरमेट्रोपिया को वाले पर्सन को पास की चीज़ सही से नहीं दिखती, दूर की चीज़ सही से दिखती है, तो दूर की चीज़ सही दिखना इसलिए उसको क्या है, फार साइटेडनेस है, ठीक है। दूर की चीज़ देख सकता है, पास की चीज़ सॉरी दूर की चीज़ ये देख सकता है, ये पास की चीज़, ठीक है, देख सकता है। अब क्या है, मायोपिया वाले पर्सन सिंस वो दूर की चीज़ नहीं देख सकता, एक्चुअली में होता क्या है उसके साथ में, जो हमारा आई लेंस होता है कुछ इस तरह से, ठीक है। अब आई लेंस क्या होता है हमारा, कॉन्वेक्स होता है, हमें पता है। तो अब क्या है, कोई जैसे अगर इन्फिनाइट से कोई भी एक रेज आई, इन्फिनाइट से कोई भी रेज आती है, ठीक है, तो इन्फिनाइट से कोई भी रेज आएगी, एक नॉर्मल आई के लिए वो क्या होगा, नॉर्मल आई के लिए वो रेज क्या कर जाएगी, एक फोकस पॉइंट के ऊपर क्या करेगी, फोकस हो जाएगी, ठीक है। अब वो क्या होगा, ये जो फोकस पॉइंट बनेगा पावर ऑफ अकोमोडेशन से, वो क्या होगा, जो ये जो ये भी आई बॉल है, आई बॉल का ये पार्ट क्या होगा, ये पार्ट रेटिना होगा। तो जो भी फोकस पॉइंट है वो किस पे बनेगा, रेटिना के ऊपर बनेगा। ये नॉर्मल आई की बात कर रहे हैं हम ना, एक नॉर्मल आई नॉर्मल इंसान के केस में ऐसा होता है। लेकिन मायोपिया केस में क्या होता है, जो इन्फिनिट से कोई भी रेज आ रही है वो फोकल पॉइंट यहाँ नहीं बनाती, फोकल पॉइंट उससे पहले ही बना लेती है। मतलब उसके केस में होता क्या है, अगर मान लो कुछ इस तरह से आई बॉल है अपना, ठीक है, तो यहीं अपना रेटिना है, ठीक है। तो अब क्या होता है, ऐसे ही कुछ लेंस है यहाँ पे, आपको इन्फिनिट से कोई भी रेज आएगी, ठीक है, वो फो, फोकल पॉइंट उससे पहले ही बना पाती है, और पहले ही बन गया, रेटिना पे नहीं बना इमेज इसका, तो इसका मतलब इमेज मैसेज सिग्नल सही से नहीं जाएगा और ये पर्सन दूर की चीज़ नहीं देख पाएगा, है ना, इन्फिनाइट वाली चीज़ नहीं देख पाएगा। अच्छा, तो ये किसकी आई है, ये एक मायोपिक पर्सन की आई है ना, मायोपिक पर्सन। अच्छा, अब इसमें होता क्या है, मैं दूसरे कलर से शो कर देता हूँ कि इस पर्सन के अंदर जो फार पॉइंट होता है, नॉर्मल आई के अंदर जो नॉर्मल आई होती है उसके अंदर जो फार पॉइंट बोलते हैं अपने, वो क्या बोलते हैं, इन्फिनाइट लेके बोलते हैं। नॉर्मल आई के अंदर जो फार पॉइंट होता है वो इन्फिनाइट होता है, ठीक है। लेकिन ऐसी जो मायोपिक पर्सन होता है उसके अंदर जो फार पॉइंट होता है वो इन्फिनाइट नहीं होता, क्योंकि इन्फिनाइट की चीज़ को तो वो देख ही नहीं पा रहा, तो उसका फार पॉइंट कैसे बोल सकते हैं अपने। तो इन्फिनाइट वाली चीज़ नहीं देख पाता, तो इन्फिनाइट से जो थोड़ी सी डिस्टेंस कम में जो मैक्सिमम डिस्टेंस जहाँ तक एक मायोपिक पर्सन देख पाता है, मान लो उस डिस्टेंस को मैंने यहाँ से डी बोल दिया आई से, ठीक है, उस डी डिस्टेंस को बोलते हैं हम, ठीक है, मिनिमम डिस्टेंस, ठीक है, या far point of myopic person, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है डी वाला पॉइंट, ये है फार पॉइंट एक मायोपिक पर्सन का, ठीक है, फार पॉइंट है मायोपिक पेशेंट का, ठीक है। तो नॉर्मल आइज़ के लिए तो वो इन्फाइनाइट पॉइंट है, और लेकिन मायोपिक पर्सन के लिए डी डिस्टेंस पे है, क्योंकि इस डिस्टेंस वाली चीज़ को ही वो देख सकता है, इससे इधर वाली फार वाली ये वाली डिस्टेंस वाली चीज़ को वो देख नहीं सकता, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट है, इस वाले पॉइंट पे क्या होता है, कोई भी रे आएगी वो उस अब उसके रेटिना पे बनेगी बिल्कुल, है ना। तो हमारा काम क्या है, हमारा काम ये है कि हम जो ये वाली रेज आ रही हैं, ठीक है, तो यहाँ पे एक ऐसा लेंस लगा दें ताकि वो ये वाला जो रेज़ है जो आ रही थी नॉर्मल आइज़ के लिए, जो वो देख नहीं पा रहा था, एक ऐसा लेंस लगा दें कि उसका जो वर्चुअल इमेज है वो यहाँ पे बन जाए, ठीक है। तो अगर इस ऐसा कोई लेंस लगा दें जिसकी इमेज यहाँ बन जाए, ठीक है, तो वो इमेज इस लेंस नॉर्मल आई लेंस के लिए क्या हो जाएगी, ऑब्जेक्ट हो जाएगी नया, और वो अगर इस पॉइंट पे आ गई इमेज पहले वाले लेंस की, तो ये लेंस अब इसको आराम से ऑब्जेक्ट को लेके आराम से इमेज बना सकता है। तो अपना काम क्या है, अपना मोटो क्या होना चाहिए, अपना मोटो होना चाहिए कि जो इन्फानाइट वाला जो पॉइंट है, इन्फानाइट पॉइंट को हम क्या कर दें, कहाँ पे शिफ्ट कर दें, इन्फानाइट पॉइंट को हम शिफ्ट कर दें फार पॉइंट पे। किसके फार पॉइंट के ऊपर, मायोपिक पर्सन के, ठीक है। मतलब इन्फानाइट पॉइंट को हम क्या कर दें, डी डिस्टेंस पे ले आएँ। इसका मतलब हम एक ऐसा लेंस लगाएं जिसका ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कहाँ हो, इन्फिनिटी पे हो, यू की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी हो, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड बात कर रहे हैं ना, इमेज ही लेफ्ट हैंड साइड बन रही है, और उसका जो वी हो इमेज बन रहा है वो भी माइनस डी, मतलब लेफ्ट हैंड साइड हो डी डिस्टेंस के ऊपर। ये करना हमारा मोटो यही होना चाहिए, ठीक है। ये अचीव क्या, कौन सा लेंस अचीव कर सकता है ये वाली चीज़, ये लेंस कर सकता है अचीव कॉन्केव लेंस, ठीक है। कॉन्केव लेंस कैसा लेंस होता है, जब अगर हम कॉन्केव लेंस की बात करें, कॉन्केव लेंस क्या है, एक डाइवर्जिंग लेंस है। कोई भी रेज आ रही होंगी उसको क्या कर देगा, डाइवर्स कर देगा। अगर मान लो कुछ ऐसे रेज आ रही है तो उसको क्या कर देगा, डाइवर्स कर देगा, है ना। ये तो हमने पढ़ा है ऑप्टिक्स में। डाइवर्स करने का मतलब ये हुआ कि अगर मान लो कोई रेज पैरेलली आ रही थी, ठीक है, अगर वो कोई रेज पैरेलली आ रही थी इस तरह से, ठीक है, तो पहले मान लो यहाँ इस पॉइंट पे फोकस कर रहा था, ठीक है, अब क्या कर देगा, इसको थोड़ा सा डाइवर्स कर देगा। थोड़ा डाइवर्स करने पर ये पॉइंट क्या हो जाएगा, धीरे धीरे इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो एक पर्टिकुलर फोकल लेंथ का कॉन्केव लेंस क्या कर देगा, इस पॉइंट को यहाँ पे शिफ्ट कर देगा।
इसका अब होता क्या है, कॉन्केव लगाने पर ये वाला लेंस और ये वाला लेंस का कॉम्बिनेशन हो जाता है, तो कॉम्बिनेशन से इमेज यहाँ बन जाती है, है ना। लेकिन एक्चुअली में होता क्या है, जो कॉन्केव लेंस है वो इस इनफाइनाइट की को ऑब्जेक्ट लेके, इनफाइनाइट को ऑब्जेक्ट लेके और डी डिस्टेंस पे इमेज बना देता है। तो जब अगर मैं इसके आगे क्या करूँ, एक कॉन्केव लेंस लगा दूँ इस तरह से, ठीक है, तो कॉन्केव लेंस लगाने पे क्या करेगा, ये वाला जो, ये वाला इसके लिए ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये वाला इसके लिए ऑब्जेक्ट के लिए काम करेगा, ठीक है, और ये इसकी इमेज बन जाएगी। तो ये, ये काम क्या करता है, बस इतना काम करता है कि इनफाइनाइट पॉइंट को डी डिस्टेंस पे इमेज बना देता है। अब सेकंड वाले लेंस का रोल आता है, आई लेंस का। अब आई लेंस के लिए ये वाला नया पॉइंट है जो इसने बनाया है वो इसके लिए ऑब्जेक्ट हो गया और इमेज यहाँ पे पर्टिकुलर सही बनेगी, जो ये पहले बना ही रहा था मायोपिक पर्सन के लिए। मायोपिक पर्सन ये वाला पॉइंट तो देख सकता था, तो अब, अब इस लेंस के लिए आसानी होगी कि अब ये पॉइंट इसको यहीं मिल गया, अब इस पॉइंट को तो वो आराम से बना सकता था। मतलब इस लेंस ने इस लेंस को इफेक्ट नहीं किया, इस ये लेंस तो वैसे ही काम कर रहा है, बस इस लेंस को आसानी हो, ये हो गई कि वो पॉइंट उसको उसके फार पॉइंट पे मिल गया, अब वो इमेज बना सकता है, ठीक है। तो कहानी यही है कि कंक्लूजन यही देते हैं कि अगर मान लो ये कुछ किसी तरह से आई बॉल है हमारा, ठीक है, जिस तरह से आई बॉल है, और यहाँ हमारा लेंस पड़ा है कुछ, ठीक है। अब क्या होगा, हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा, एक कॉन्केव लेंस लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब होगा क्या, जो भी हमारा इन्फिनिट से डिस्टेंस आ रहा था, तो ये, ये लेंस क्या करेगा, इस इन्फिनाइट को क्या कर देगा, डाइवर्स करके यहाँ पे एक इसका क्या बना देगा, इस, इस ये लेंस यहाँ पे इमेज बना देगा, जो कॉन्केव लेंस है वो इमेज इस साइड ही बनाएगा हमारी। अब तो इन्फाइनाइट वाली क्या बना देगा, डी डिस्टेंस पे क्या करेगा, इमेज बना देगा, माइनस डी बोल रहे हैं जिसको, ठीक है। इस, इसकी डिस्टेंस काफ़ी कम होती है, इसको, इसको डी और इसको डी एक ही बात है, या, या इसको भी डी बोल दो या इसको भी डी बोल दो, एक ही बात है, क्योंकि ये वाली डिस्टेंस काफ़ी कम होती है, ठीक है। तो डी डिस्टेंस पे क्या करेगा, इमेज बना देगा, यहाँ इमेज बन गई, तो यहाँ ऑब्जेक्ट है और यहाँ क्या बनी, इमेज बनी। ये इमेज अब इसके लिए क्या बनेगी, लेंस के लिए ऑब्जेक्ट बन जाएगी। अब क्या होगा, ये वाली इमेज इस लेंस के लिए क्या करेगी, ऑब्जेक्ट का काम करेगी, और इमेज कहाँ बनेगी हमारी, अब रेटिना पे बनेगी, क्योंकि ये मायोपिक पर्सन पहले इस वाले पॉइंट को तो देख सकता था आराम से। इसका मतलब हमारे कॉन्केव लेंस ने क्या किया, ये काम आसान कर दिया, ठीक है। तो अब अगर हम इक्वेशन भी लिखना चाहें, ठीक है, कॉन्केव लेंस की, तो कॉन्केव लेंस लेंसेज में क्या होता है, lens formula one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ये होता है ना। तो वन अपॉन वी क्या हो जाएगा, फाइनल इमेज किसकी बनेगी, डी की, माइनस डी, ठीक है, और ये माइनस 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 इन्फिनिटी हो जाएगा ना, तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया, और वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो होता है, तो ये तो जीरो हो गया, ठीक है, is equal to one upon F. One upon F को हम क्या बोलते हैं, वन अपॉन एफ आया तो यहाँ पे फोकल लेंथ तो आई हमारी माइनस डी, है ना, और पावर कितनी आई, वन अपॉन एफ को ही पावर बोलते हैं, माइनस वन अपॉन डी।
तो दोनों फॉर्मूले याद रखना कि जो हमारा लेंस लगा है उसका फोकल लेंथ कितना बना, फोकल लेंथ सेम बना कितना उतने, इसका मतलब ये भी बोल सकते हैं कि फोकल लेंथ हमें माइनस डी का फोकल लेंथ का एक लेंस लेना पड़ेगा जो उस मायोपिक पर्सन को सही कर देगा, ठीक है, उसकी मतलब डिफेक्ट को सही कर देगा। तो हमें जो फोकल लेंथ लेना है वो उसके जितना भी उसका मायोपिक पर्सन का फार पॉइंट था, मायोपिक पर्सन का फार पॉइंट है उतने ही फोकल लेंथ का एक क्या करो कॉनकेव लेंस ले लो, तो डिफेक्ट वो सही हो जाएगा। पावर का मतलब इसका पावर कितना ले लो, one upon D, minus one upon D का पावर ले लो। नेगेटिव आता है क्योंकि कॉनकेव लेंस में फोकल लेंथ और जो पावर है वो दोनों नेगेटिव आएगी कॉनकेव में, हमें पता है, है ना। कॉन्वेक्स में क्या आती है, पॉजिटिव आती है। तो एफ और पी दोनों नेगेटिव आई है, पी की वैल्यू है माइनस वन अपॉन डी और एफ की वैल्यू है माइनस डी। तो नोट करने वाली चीज़ कौन सी है, नोट करने वाली चीज़ एक तो ये फॉर्मूला नोट कर लो, एक ये फॉर्मूला नोट कर लो, एक ये वाला डायग्राम नोट कर लो कि किस तरह से कॉनकेव लेंस किस तरह से इमेजेस बनाता है, ठीक है। कॉनकेव लेंस, कॉनकेव लेंस का देख लो कि ये कन्वर-, कॉन-, डाइवर्जिंग लेंस होता है, ठीक है। नॉर्मलाइज का भी देख लो कि नॉर्मलाइज इन्फिनाइट वाली पॉइंट को सही बनाता है बिल्कुल। मायोपिक पर्सन वाला वो जो पहले मैंने डायग्राम बनाया था कि मायोपिक वाला जो अगर फार पॉइंट है वो इमेज सही बनाता है, लेकिन इन्फिनाइट वाला पॉइंट सही नहीं बनाता, ठीक है। अब हम, अ, इसके बाद एक बार हाइपरमेट्रोपिया देख लेते हैं, इसके बाद दोनों के न्यूमेरिकल साथ ही कर लेंगे हम, ठीक है। अब हम सेकंड विजन डिफेक्ट देखते हैं, ठीक है, हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है। तो जैसा हमने, अ, Introduction में भी देखा था कि हाइपरमेट्रोपिया के अंदर क्या होता है, पर्सन को पास की चीज़ नहीं दिख पाती सही से। तो पास की चीज़ सही नहीं दिख पाती मतलब दूर की चीज़ दिख रही है उसको, तो दूर की चीज़ सही से दिखना, ठीक है, इसलिए उसको बोलते हैं फार साइटनेस, ठीक है, फार साइटनेस। अच्छा, फार साइटनेस भी बोल दो, लॉन्ग साइटेडनेस भी बोल दो, ठीक है, एक ही बात है। अब क्या होता है, जैसे हमने जो जो स्टेप्स पिछले केस में फॉलो किया था मायोपिक पर्सन के आई के अंदर, वही हमें सेम इसमें फॉलो करना है। अब इसको पास की चीज़ नहीं दिख पाती तो हम इन्फानाइट वाले केस तो भूल जाएँगे, तो हमें बस पास वाले जो पास वाले पॉइंट मतलब नियर पॉइंट, तो नियर पॉइंट की बात करनी है कि नियर पॉइंट हमारा है वो उसमें डिफेक्ट है हमारा। तो क्या अब इसमें क्या कर रहा है, जो सीलियरी मसल्स थी वो, वो क्या कर रही है, जो नियर पॉइंट था, ठीक है, हमारा कितना था नॉर्मल आइज का कितना था, 25 सेंटीमीटर था, जो हमने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था कि नॉर्मल आइज का जो नियर पॉइंट था वो क्या था, 25 सेंटीमीटर था। इसका मतलब जो नॉर्मल आई का अगर 25 सेंटीमीटर यहाँ पे नियर पॉइंट है, ठीक है, नॉर्मल पर्सन की बात कर रहा हूँ, तो नॉर्मल आई के अंदर जो 25 सेंटीमीटर वाला जो नियर पॉइंट है वो क्या करेगा, ये जो आई लेंस है वो क्या कर देगा, रेटिना पे इमेज बना देगा, कोई दिक्कत नहीं है, इमेज बन गई यहाँ पे।
लेकिन अब हाइपरमेट्रोपिया वाले केस में क्या होगा, हाइपरमेट्रोपिया केस में ये 25 पॉइंट कैसे दिखेगा, क्योंकि उसको पास का चीज़ तो दिख ही नहीं रहा, मतलब 25 सेंटीमीटर वाला चीज़ तो उसको दिखेगा ही नहीं, है ना। तो 25 सेंटीमीटर वाले चीज़ में क्या हो जाएगा कि 25 सेंटीमीटर वाली चीज़ में जो भी ऑब्जेक्ट से आई इमेज, तो इमेज उसके रेटिना के पीछे की साइड बनेगी। तो यहाँ बनेगी इमेज, तो यहाँ तो इमेज बनी नहीं, तो इसका मतलब उसको ऑब्जेक्ट दिखेगा नहीं, ठीक है, इमेज दिखेगी नहीं, सॉरी, है ना। तो इमेज उसको नहीं दिखी, रेटिना पे नहीं फोकस हुआ, तो इसका मतलब हाइपरमेट्रोपिक आई के अंदर हमें कुछ ना कुछ करेक्शन लेंस यूज़ करना पड़ेगा। तो कौन सा लेंस यूज़ करना पड़ेगा, जिस तरह से हमने देखा था कि डाइवर्जिंग लेंस था, कॉन्केव लेंस, वो क्या कर देता था, लाइट को क्या कर देता था, डाइवर्ज कर देता था ना। लेकिन अब हमें क्या करना है, इमेज को क्या करना है, इमेज जो बन रही थी हमारी दूर बन रही है, उसको क्या कर देंगे हम, कन्वर्ज कर देंगे, ठीक है, पास ले आएंगे इसको। अगर हमने इस लाइट को कन्वर्ज कर देंगे तो ये इमेज देख रहे हो कि यहाँ नहीं यहाँ बन जाएगी कुछ। तो कन्वर्जिंग का काम कौन कर रहा है हमारा, कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करते हैं। तो कॉन्वेक्स लेंस क्या कर देता है, कन्वर्ज कर देता है लाइट को, है ना। तो कन्वर्ज करने का मतलब मिला देगा, मीटिंग पॉइंट हो जाएगा उसके इसके बाद में कहीं। तो इसमें मीटिंग पॉइंट कहाँ होता है, इस लेंस से पहले होता है, इसमें मीटिंग पॉइंट इसके बाद होता है। तो कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करना, तो इसलिए हम हाइपरमेट्रोपिक आई के अंदर क्या करेंगे, कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करेंगे। कॉन्वेक्स लेंस को ही हम क्या बोलते हैं, करेक्शन लेंस। जैसे पिछले केस के अंदर करेक्शन लेंस कौन सा था हमारा, कॉन्केव लेंस था। हमारा यहाँ पे करेक्शन लेंस कौन सा है, कॉन्वेक्स लेंस है। नॉर्मल आई का जो लेंस होता है वो भी एक प्रकार से कॉन्वेक्स लेंस ही होता है ना। तो यहाँ पे जो दो अब लेंस होंगे कॉम्बिनेशन, जैसे पिछले बार कॉम्बिनेशन क्या बना था, कॉन्वेक्स लेंस का कॉन्केव लेंस के साथ कॉम्बिनेशन बना था मायोपिया में, यहाँ पे कॉन्वेक्स का कॉन्वेक्स के साथ कॉम्बिनेशन बनेगा। वो कॉम्बिनेशन बनेगा दोनों अब क्या करेंगे, लाइट को क्या कर देंगे, डाइवर्स कन्वर्ज कर देंगे, और लाइट कॉम्बिनेशन से क्या होगा, इमेज यहाँ पे बनेगा। तो कॉम्बिनेशन कैसे काम करेगा, ठीक है, तो कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह से काम करेगा कि ये तो मान लो हमारी आइज़ है, ठीक है, हाइपरमेट्रोपिक पर्सन की आई है, ठीक है, और ये इसका क्या था, आई लेंस है ना, ये आई लेंस है। अब क्या करेगा, एक करेक्शन लेंस लगा दिया हमने, ठीक है। अब क्या होगा कि 25 सेंटीमीटर वाली जो चीज़ थी, जो है कोई 25 सेंटीमीटर वाली चीज़ थी, है ना, अब लगाने पे क्या होगा, ये यहाँ पे कन्वर्ज कर जाएगा, है ना। अब 25 सेंटीमीटर वाली चीज़ का क्या होगा, रेटिना पे फोकस होगा, रेटिना पे बना इमेज बन गया, हमारा काम हो गया सही, ठीक है। इसका मतलब हाइपरमेट्रोपिक पर्सन को जो रिक्वायरमेंट थी वो उसकी सेटिस्फाई हो रही है कॉन्वेक्स लेंस से। करता काम कैसे है ये, है ना, ये काम ऐसे करता है कि जिस तरह से मान लो जो नॉर्मल जो हाइपरमेट्रोपिक आई पर्सन होता है उसका जो नियर पॉइंट है वो 25 सेंटीमीटर नहीं होता, वो 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा होता है। मतलब इस दूसरी चीज़ इस तरह से समझ लो कि उसको मान लो 25 सेंटीमीटर वाली चीज़ नहीं दिखती, उसको 40 सेंटीमीटर 50 सेंटीमीटर वाली चीज़ दिख रही है। मान लो उसको 50 सेंटीमीटर वाली चीज़ दिख रही है, उससे कम वाली नहीं दिख रही, तो 50 सेंटीमीटर उसके लिए क्या हो गया, नियर पॉइंट हो गया ना। तो उस पर्सन के लिए, इस पर्सन के लिए जो 50 सेंटीमीटर वाला पॉइंट था वो कोई यहाँ था, वो इसके लिए क्या हो गया, नियर पॉइंट हो गया, है ना। अब क्या हो रहा है, ये लेंस क्या कर रहा है, उस नियर पॉइंट को हम डी डैश बोल देते हैं ना, एक जनरल टर्म दे देते हैं डी डैश, जो यहाँ से जो डी डैश बोल दिया है ना, यहाँ से बोल दो चाहे यहाँ से बोल दो एक ही बात है, क्योंकि इन दोनों के बीच की डिस्टेंस ज़्यादा नहीं होती है ना। तो डी डैश हो गया। अब वो डी डैश क्या कर रहा है, डी डैश जो 50 सेंटीमीटर थी, अब क्या कर रहा है ये लेंस, क्या काम कर रहा है, इस, इस पॉइंट को उठा के ये लेंस अकेला, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से तो इमेज यहाँ बनी है जिस तरह से वहाँ बनी थी पिछले केस में। अकेला लेंस क्या काम कर रहा है, अकेला लेंस का भी कॉम्बिनेशन हमने देखा था पिछले केस में, कॉन्केव लेंस क्या कर रहा था, अकेले, अकेला लेंस क्या कर रहा था पिछले केस में कि वो अकेला लेंस इन्फानाइट वाला जो उसका जो फार पॉइंट था डी पे लिया था उसको इन्फानाइट पे पहुँचा रहा था, और यहाँ पे ये क्या करेगा, इसका जो 25 सेंटीमीटर है उसको उठा के किस पे पहुँचा देगा, 50 सेंटीमीटर पे, क्योंकि जो हाइपरमेट्रोपिक आई है वो 50 सेंटीमीटर वाली ऑब्जेक्ट है ना, जैसे कोई 50 सेंटीमीटर पे कोई ऑब्जेक्ट पड़ा है उसको तो वो सही से देख रहा है, उसको तो वो सही से देख रहा है, ये हाइपरमेट्रोपिक आई है, सेम ही आई है दोनों, 25 सेंटीमीटर पे यहाँ बन रहा है लेकिन 50 सेंटीमीटर में बिल्कुल सही बन रहा है। तो क्यों ना इसलिए लेंस क्या कर दे, 25 सेंटीमीटर को 50 सेंटीमीटर कर दे, है ना। तो ये लेंस क्या कर रहा है, इस ऑब्जेक्ट को इमेज कहाँ बना रहा है, 50 सेंटीमीटर पे बना दी। तो अकेले लेंस ने क्या किया, इसकी इमेज यहाँ बना दी, और ये इमेज इस लेंस के लिए अब क्या हो जाएगी, ऑब्जेक्ट हो जाएगी, है ना। तो इसके लिए ऑब्जेक्ट 50 सेंटीमीटर हो जाएगा, इसकी इमेज 50 सेंटीमीटर यहाँ पे है, है ना। तो इसके लिए 50 सेंटीमीटर वाला तो देख लो ये वाला केस बन गया, फिर तो ये वाला आराम से इमेज बना रहा है। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन इमेज यहाँ बनाता है, लेकिन ये अकेला क्या काम करता है, यू लेता है 25 सेंटीमीटर से और वी बनाता है डी डैश पे, जिसको हमने 50 सेंटीमीटर को लिया है, है ना। तो नेगेटिव साइन ही आएगा दोनों में। तो इसका फॉर्मूला लगा लेते हैं, लेंस फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा, one upon V minus one upon U, ठीक है। तो हमने बोल दिया डायरेक्ट ही कॉन्वेक्स लेंस है डाइवर्जिंग वाले से, हो सकता है कॉन्केव लेंस भी हो, चेक भी कर लो फॉर्मूले से कि ऐसा लेंस होगा। तो वन अपॉन वी, वी क्या है यहाँ पे हमारा, वी है हमारा माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर और यू क्या है माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया, तो one upon twenty five minus one upon fifty कितना हो जाएगा, वन अपॉन फिफ्टी हो जाएगा, है ना, पॉजिटिव का आएगा तो वन अपॉन एफ। तो एफ का मतलब हमारा एफ आया यहाँ से फिफ्टी सेंटीमीटर पॉजिटिव का। पॉजिटिव का मतलब हमारा कॉन्वेक्स लेंस है। एक चीज़ यहाँ से भी प्रूव होगी कि ये कॉन्वेक्स लेंस ही होगा तभी, क्योंकि ये मिरर फॉर्मूला तो दोनों के लिए लग रहा है ना। तो मान लो कि अननोन लेंस है और वो कुछ ऐसा काम कर रहा है, तो हम यहाँ से भी निकाल सकते हैं वो अननोन लेंस कॉन्वेक्स लेंस ही होगा जो हाइपरमेट्रोपिक पर्सन को सही कर देगा, है ना। तो हमने देखा कि कॉन्वेक्स लेंस ऐसा काम कर सकता है कि वो इस ऑब्जेक्ट को यहाँ इमेज बना देगा, ठीक है। तो वो लेंस कॉन्वेक्स लेंस ही होगा जो हमने देखा, है ना। अगर यहाँ इमेज बना दी तो अब इस लेंस के लिए ये इमेज ऑब्जेक्ट होगी और ये वाला केस आ गया कि 50 सेंटीमीटर वाला तो आराम से देख सकता है, है ना।
तो न्यूमेरिकल्स के अंदर जो हमें यूज़ करना है वो ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है कि one upon F is equal to one upon V. उसमें न्यूमेरिकल्स में डी दे रखेगा कि फिफ्टी सेंटीमीटर को जरूरी थोड़ी है, उसको डी डैश दे रखेगा, minus D dash minus minus one upon U, U को ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर लेना है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है आपको फॉर्मूले में जो भी न्यूमेरिकल्स होगा, one upon F is equal to minus one upon D dash plus one upon twenty five centimetre. सारी वैल्यूज ट्वेंटी सेंटीमीटर में रखना तभी सेटिस्फाई करेगा। तो ये फॉर्मूला नोट कर लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से पावर निकाल लो, वन अपॉन डी पावर या डी डायप्टर से लिख सकते हैं वन अपॉन एफ। तो ये भी पॉजिटिव में आएगी और ये भी पॉजिटिव में आएगी हमारी एफ, ठीक है। तो दोनों इंपॉर्टेंट केस है। इसका मतलब यहाँ से क्या हुआ, हमें कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करना पड़ेगा। कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग लेंस है, कन्वर्स कर देगा। जो इमेज पहले बन रही थी रेटिना के बाद में, वो इमेज क्या बनेगी, पहले बनेगी। हाइपरमेट्रोपिक पर्सन आई 25 सेंटीमीटर वाली इमेज कहाँ बनाता है, रेटिना के पीछे, लेकिन उसका जो फार पॉइंट नियर पॉइंट होता है 50 सेंटीमीटर, जो जो जनरल डी डैश डी है, उस पर इमेज सही बनाता है। तो इसी का चीज़ को यूज किया कॉन्वेक्स लेंस ने, क्या किया उसने, 25 सेंटीमीटर वाली चीज़ जिसको तो देख नहीं सकता था उसको उठा के उसने 50 सेंटीमीटर पे ले आया। अकेले लेंस ने 25 सेंटीमीटर को 50 सेंटीमीटर पे किया, और वही 50 सेंटीमीटर के लिए ये लेंस, इस लेंस के लिए काम आसान है, लेंस के लिए वो आराम से इमेज बना देगा, ठीक है। चीज़ें काफ़ी सिंपल है। अच्छा, तो एक चीज़ मैं मायोपिया में बताना भूल गया, वो हाइपरमेट्रोपिया में भी बताऊंगा कि दोनों के दोनों का रीज़न क्या होता है। तो कि दो, दोनों दोनों केस अगर हुए हैं ऐसा तो उनका रीज़न क्या है, ऐसा रीज़न होना मतलब उसका कारण क्या है कि ऐसा हो, हाइपरमेट्रोपिया हो और मायोपिया हो। तो हमने बता दिया ऐसा, इसका हमने वो बताया कि रिजल्ट बताया कि ऐसा होता है कि मायोपिया के अंदर तो पर्सन को दूर की चीज़ है वो नहीं दिख पाती और हाइपर हाइपरमेट्रोपिया में पास की नहीं दिख पाती। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हाइपरमेट्रोपिया की बात कर लें, अगर जो हम केस स्टडी कर रहे हैं, हाइपरमेट्रोपिया के केस में क्या होता है, जो आईबॉल होता है, आईबॉल का साइज़ कम हो जाता है। आईबॉल का साइज़ पर्सन में अगर कम हो गया, मान लो ये आईबॉल का साइज़ था, ये कम हो गया, लेंस तो उतना ही है, तो आईबॉल का साइज़ कम होगा तो ये डेफिनेटली रेटिना क्या हो जाएगा, शिफ्ट इधर हो जाएगा। रेटिना शिफ्ट हुआ इधर हुआ तो डेफिनेटली इमेज तो इधर ही बनेगी, क्योंकि वो तो इमेज तो आईबॉल पे थोड़ी डिपेंड कर रही है, लेंस पे डिपेंड कर रही है। तो इसका मतलब इसके जो रीजंस मैं बता देता हूँ, रीजंस नोट कर लो, दो रीजंस होंगे इसके, पहला रीजन और दूसरा रीजन। तो पहला रीजन मैंने क्या बताया, पहला रीजन बताया मैंने आई बॉल का छोटा होना, आई बॉल छोटा हो जाता है, ठीक है, तो आई बॉल बिकम स्मॉल, ठीक है, ये लाइन लिख लो कि आई बॉल छोटा हो जाता है, इसके कारण हाइपरमेट्रोपिया हो जाता है। दूसरा पॉइंट क्या होगा, दूसरा पॉइंट ये होगा कि फोकल लेंथ ऑफ लेंस, अगर मान लो आई लेंस, आई बॉल में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फोकल लेंथ इसका क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। Focal length of eye lens इंक्रीजेस। मान लो डिफेक्ट में क्या होता है कि अगर ये फोकल लेंथ इसका इंक्रीज हो गया तो पहले पॉइंट तो यहीं बनना था, लेकिन अभी पॉइंट कहाँ बन रहा है, अब दूर बन रहा है। फोकल लेंथ क्या होता है, इस यहाँ से इसका पॉइंट का डिस्टेंस इन्फिनिट से आ रहा है ना, तो फोकल लेंथ बढ़ जाएगा तो क्या होगा, पॉइंट दूर बनेगा। तो दोनों कारण है, या तो आई आईबॉल छोटी कर दो या दूसरा पॉइंट फोकल लेंथ को आई लेंस के इंक्रीज कर दो तो हाइपरमेट्रोपिया हो जाता है। ठीक है, दोनों पॉइंट नोट कर लिए। मायोपिया में जस्ट सोचो इसका उल्टा होगा, मायोपिया में पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट आप खुद से सोच सकते हो। ठीक है, मायोपिया के केस में क्या होगा, आई बॉल क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। मायोपिया जो पहले वाला केस है, ये वाला केस नहीं है, पहले वाला केस मायोपिया। मायोपिया में आई बॉल क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। आई बॉल का बड़ा होना मतलब आई बॉल का बड़ा हो जाएगा वो, तो इसका मतलब जो पॉइंट है वो हमारा आई बॉल से पहले ही बन जाएगा। और ऐसे ही बन रहा था मायोपिया के अंदर, ये जो पॉइंट था वो यहाँ बन रहा था पहले ही, तो आई बॉल आई बॉल बड़ा हो जाएगा। फोकल लेंथ इसमें बड़ा था, उसमें फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, घट जाएगा, है ना, एक ही बात है, फोकल लेंथ घट जाएगा तो वो पॉइंट पहले ही बन जाएगा। ठीक है, फोकल लेंथ का घटना भी बोल सकते हो, ठीक है, या फिर बोल सकते हो excessive curvature of eye lens. ठीक है, इसको दूसरा लैंग्वेज बोल देते हैं एक्सेसिव कर्वेचर। एक्सेसिव कर्वेचर का मतलब वो ज़्यादा उसके अंदर वो कर्वेचर आ गया, तो ज़्यादा कर्वेचर आने का मतलब फोकल लेंथ पहले ही बन जाएगा। तो दोनों रीजन्स है मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया के, है ना, तो दोनों रीजन्स नोट कर लो। इसके बाद हम तीसरी कैटेगरी देखते हैं, ठीक है, जिसको प्रेसबायोपिया बोलते हैं। तो वो दोनों के कॉम्बिनेशन से होती है, वो देखते हैं किस तरह से। तो प्रेसबायोपिया है मेनली आपको जो एज्ड पर्सन होंगे, ठीक है, एज्ड पर्सन के अंदर ही मेनली मिलेगा आपको। ठीक है, ऐसा क्यों है, क्यों? क्योंकि जो प्रेसबायोपिया है इस केस में क्या रहता है कि जो पर्सन रहता है उसको जो दूर की चीज़ है, ठीक है, वो दूर की चीज़ भी नहीं देख पाता और ना पास की चीज़ सही से देख पाता। रीज़न इसका क्या है कि जो प्रेसबायोपिया के केस में क्या होता है, एज्ड पर्सन रहता है, तो एज्ड पर्सन का जो हम आई लेंस की बात करें, ठीक है, तो आई लेंस के साथ क्या होती है, सिलरी मसल्स होती हैं। अच्छा, तो सिलरी मसल्स उसकी डेफिनेटली वो एज्ड पर्सन है तो सिलरी मसल्स उसकी क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी। सिलरी मसल्स वीक होना मतलब पावर ऑफ अकोमोडेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जैसे पिछले दोनों केस में पावर ऑफ अकोमोडेशन एक एक कंडीशंस में कम हुआ था, एक के केस में पास वाली के केस में कम हो गया था, एक केस में दूर वाली के केस में कम हुआ था। लेकिन यहाँ एज्ड पर्सन में क्या होगा, पावर ऑफ अकोमोडेशन टोटल पास से लेके दूर पूरा अकोमोडेशन कम हो जाएगा। मतलब जो क्रिटिकल केसेस हैं इसके, जो मतलब बिल्कुल फार पॉइंट और बिल्कुल नियर पॉइंट, वो दोनों चेंज हो जाएंगे। मतलब इसका जो फार पॉइंट है और इसका जो नियर पॉइंट है वो दोनों चेंज हो जाएंगे। नॉर्मल आई के अंदर केस में क्या होता है, दोनों की स्टडी कर लेते हैं। नॉर्मल आई के अंदर जो फार पॉइंट होता है वो इन्फिनिटी पे होता है, नियर पॉइंट 25 सेंटीमीटर पे होता है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, जो इसका फार पॉइंट होगा इस पर्सन में, मायोपिक पर्सन में, वो इन्फिनिटी से कम हो जाएगा, मतलब वो तो डी पॉइंट पे आ जाएगा, और नियर पॉइंट होगा वो 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाएगा, वो डी डैश हो जाएगा। मतलब ये जो डी पॉइंट है वो लेस देन क्या है, इन्फिनिटी है, और ये डी डैश है वो ग्रेटर देन 25 सेंटीमीटर है ना। तो ये दोनों कंडीशंस आ जाएगी कि मतलब जो अगर नॉर्मल आई है तो नॉर्मल आई देख लो, नॉर्मल आई का जो पॉइंट था, फार पॉइंट तो इन्फिनिटी था और नियर पॉइंट 25 सेंटीमीटर था, है ना। लेकिन जो हाइपरमेट्रो जो प्रेसबायोपिया के केस में क्या होगा, फार पॉइंट क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी से कम हो जाएगा, डी पॉइंट हो जाएगा, ये वाली डिस्टेंस डी बोली हमने, है ना। और, और नियर पॉइंट क्या हो जाएगा, 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाएगा, तो इसको डी डैश बोला है हमने, ये वाली डी डैश डिस्टेंस है। तो इन दोनों के इंटरमीडिएट में अब ये वाली चीज़ तो देख पाएगा, लेकिन ये वाली चीज़ और ये वाली चीज़ नहीं देख पाएगा, मतलब पास और दूर दोनों चीज़ नहीं देख पाता। इसलिए इस ऐसे पर्सन्स को क्या करते हैं हम, बाईफोकल लेंथ कौन सा यूज़ करते हैं हम, बाईफोकल, ठीक है, बाईफोकल लेंस। नाम से पता लग रहा है बाईफोकल मतलब उसके दो फोकस हों, मतलब कॉनकेव और कॉन्वेक्स दोनों यूज़ करना पड़ेगा। इस पार्ट को सोल्व करने के लिए हमें कौन सा यूज़ करना पड़ेगा, कॉनकेव लेंस जिसको मायोपिक पर्सन बोलते हैं। इस पार्ट को यूज़ करने के लिए कॉन्वेक्स लेंस जिसको हाइपरमेट्रोपिक पर्सन बोलते हैं। तो ऐसा लेंस कैसे होते हैं, जैसे अगर आप मैं लेंस की बात करूँ तो आपने देखे भी होंगे कुछ, इस मान लो इस तरह से स्पेक्स हैं, ठीक है। तो जो लोअर पार्ट है, जो लोअर वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, ठीक है, जो पर्सन के जो ये लोअर वाला पार्ट है, तो ये लोअर वाला पार्ट है वो आपका कॉन्वेक्स लेंस होता है, ठीक। कॉन्वेक्स लेंस का मतलब ये वाला लेंस है ना, इस तरह से देखा होगा, यहाँ से बल्ज आउट होता है, बाहर की तरफ से फूला होता है। यहाँ पे क्या होता है, वो कॉन्केव लेंस होता है ना, कॉन्केव मैक्सिमम पार्ट उसका कॉन्केव लेंस होता है जो इस पार्ट के लिए काम करता है, और नीचे वाला पार्ट क्या होता है, कॉन्वेक्स लेंस होता है। बाईफोकल लेंस वर्ड में भी आ रहा है बायोपिया, है ना। तो ऐसे पर्सन्स के लिए बाईफोकल लेंस यूज होता है, ठीक है। एज पर्सन में मेनली दिक्कत आता है सिलियरी मसल्स का वीक होना, ठीक है। इसके बाद तीन अपन ने देख लिए cases, myopia, biopia, myopia, hypermetropia, presbyopia या बायोपिया, ठीक है। फोर्थ देख लेते हैं एस्टिग्मेशन, ठीक है। ncert में नहीं है लेकिन इसको आप देख ही लो, ये काफ़ी सारे रेफरेंसेस बुक में आपको मिल जाएगा, ठीक है। एस्टिग्मेशन होता क्या है, एस्टिग्मेशन एस्टिग्मेशन में होता ये है कि कई बार क्या होता है कि पर्सन को, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं अब तक, डिस्टेंसेस की बात कर रहे हैं, पास की, दूर की, मिडिल रेंज की, है ना, डिस्टेंसेस की बात कर रहे हैं। क्या हमने हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट्स की बात की कि भाई हाइट अपने को सही दिख रही है, लेंथ ब्रेड्थ किसी ऑब्जेक्ट की सही दिख रही है कि नहीं दिख रही? और ये भी हो सकता है ना किसी पर्सन को लेंथ या उसकी ब्रेड्थ या हाइट सही नहीं दिख रही हो, हो सकता है ऐसा, है ना। तो ऐसे पर्सन्स को क्या होता है, एस्टिग्मेशन वाले पर्सन्स को, कि मान लो मैं जैसे ये वाला मेरा कोई ऑब्जेक्ट है, तो मैंने ये वाला पॉइंट, है ना, वो मैंने एक पॉइंट बनाया यहाँ पे, है ना, ये वाला पॉइंट बनाया। अब इस पर्सन को क्या हो सकता है, ये वाला पॉइंट यहाँ और यहाँ दोनों साइड दिखे और एक लाइन में दिखे, मतलब पॉइंट एक लाइन के फॉर्म में दिखे, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने का क्या करेगा ये, क्योंकि ये पॉइंट उसको यहाँ भी दिख रहा है और यहाँ भी दिख रहा है ना, एक पॉइंट उसको दो पॉइंट दिख रहे हैं, मतलब उसको हाइट की दिक्कत, मतलब हाइट जो है वो सही नहीं दिख रही, पहले हाइट इतनी थी अब इसको इतनी ज़्यादा दिख रही है ना, ठीक है। तो अब उसको क्या करना पड़ेगा, उसको क्या करना पड़ेगा, एक कर्वेचर लेंस यूज़ करना पड़ेगा। कर्वेचर लेंस मतलब उसको सिलेंड्रिकल लेंस यूज़ करना पड़ेगा, ये वाला सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल लेंस का क्या करेगा, अगर ये वाला हाफ पार्ट अपने यूज़ करें, इसको आधा काट दें इस तरह से, तो इस तरह से मान लो ये वाला लेंस अपन यूज़ करें यहाँ पे सिलेंड्रिकल, तो ये वाले दोनों पॉइंट्स हैं, ये उन दोनों वाले पॉइंट्स का फोकस हो जाएगा इस सिलेंडर के जो ये वाली एक्सिस है यहाँ पे फोकस हो जाएगा। तो अगर हम सिलेंड्रिकल लेंस यूज़ करें तो ये वाली एस्टिग्मेशन वाली प्रॉब्लम सही हो सकती है, ठीक है। तो एस्टिग्मेशन वाले पर्सन को क्या होता है, हॉरिजेंटली, ठीक है, और वर्टिकल जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो उसको सही से नहीं दिखते, तो वह उसको हॉरिजेंटल और वर्टिकल पॉइंट्स हैं वो सही नहीं दिखते, वहाँ पे दिक्कत आती है। तो उनको सही करने के लिए क्या होते हैं, सिलेंड्रिकल लेंस यूज़ करते हैं, ठीक है। तो सिलेंड्रिकल लेंस यूज़ कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमने मेनली सारे के सारे डिफेक्ट्स हैं वो देख लिए, किस तरह से ऑप्टिक्स है, जिस तरह से मायोपिया के अंदर हमारा कॉन्केव लेंस, हाइपरमेट्रोपिया में हमारा कॉन्वेक्स लेंस, प्रेसबायोपिया में हमारा दोनों का कॉम्बिनेशन बाईफोकल लेंस, एस्टिग्मेशन में हमारे सिलेंड्रिकल लेंसेज। तो इस तरह से हर विजन डिफेक्ट्स के डिफेक्ट्स का एक रीज़न होता है और हर रीज़न को सॉल्व करने के लिए हमारे पास ऑप्टिक्स एक हमें बताता है कि ऑप्टिक्स बताता है कि किस प्रॉब्लम को हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो इस तरह से हमने चारों इसके केसेस देखे और चारों केसेस में हमने इस तरह से प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दिया। अब हम न्यूमेरिकल्स देखते हैं, जो पहले दो केसेस हैं उनके न्यूमेरिकल्स देखते हैं कि केवल न्यूमेरिकल्स पूछ लेता है, तो न्यूमेरिकल्स देख लेते हैं कि प्रॉब्लम दोनों का। जैसे कि हमसे ये पूछ ले कि a person can not see object beyond 1.6 centimetre, तो ये पर्सन की कोई आ, आई है, ठीक है, तो वो 1.6 सेंटीमीटर यहाँ से लेके यहाँ तक ही देख पाता है, लेकिन उससे ज़्यादा मीटर, सॉरी है ना, मीटर आएगा यहाँ 1.6 मीटर उस यहाँ तक देख पाता है, उससे ज़्यादा नहीं देख पाता, ठीक है, यहाँ नहीं देख पाता, मतलब दूर का वो ऑब्जेक्ट नहीं देख पाता, पास का देख पाता है, ठीक है। दूर का ना देख पाना उसको क्या कौन सी पर्सन बोलते हैं, मायोपिया पर्सन, ठीक है। पहला केस जो हमने स्टडी किया था, तो इस पर्सन को क्या है, डिफेक्ट है, मायोपिया डिफेक्ट है। लेंस को कौन सा यूज़ करेंगे मायोपिया के केस में, कौन सा यूज़ करते हैं, कॉन्केव लेंस यूज़ करते हैं। तो लेंस कौन सा आएगा, कॉन्केव लेंस आएगा। पावर बताना है इसका, ठीक है। तो हमने आप डायरेक्ट फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हो कि मैंने बोला था जितना उसका जो फार पॉइंट है, इसका मतलब फार पॉइंट कितना हुआ डी, तो 1.6 सेंटीमीटर ही है, लेकिन नेगेटिव का आएगा ना, तो 1.6 मीटर है ना, तो ये इसका फार पॉइंट है ना। अच्छा, तो 1.6 मीटर इसका फार पॉइंट है, ठीक है। तो उसका जो फोकल लेंथ कितना आएगा, तो आप उस वो वाला केस डायरेक्ट देख के भी बता सकते हो कि फोकल लेंथ 1.6 मीटर ही आएगा, ठीक है। वरना अगर आप फॉर्मूले से देखना चाहो तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U, U को माइनस इन्फिनिटी लेना है और वी को माइनस वन पॉइंट सिक्स लेना है, है ना। तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो कितना आएगा माइनस वन पॉइंट सिक्स, तो फोकल लेंथ कितना आया minus one point six, sorry minus one point six metre, है ना। तो ये फोकल लेंथ आया, आ गया। अच्छा, पावर निकाल रहा हूँ, पावर कितना आएगा वन अपॉन एफ, तो minus one upon one point six metre. अच्छा मीटर की बात कर रहे हैं तब हमने वन पॉइंट वन सिक्स कर दिया। अगर सेंटीमीटर होता ना तो आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ता, ऊपर हंड्रेड अपॉन समथिंग इतना सेंटीमीटर आता ना। तो मीटर सेंटीमीटर का ध्यान रखना, मीटर की बात है इसलिए वन अपॉन, क्योंकि ऐसा यूनिट है तो वन अपॉन समथिंग कर लिया। और लेकिन यहाँ पर अगर सेंटीमीटर होता, माना टू हंड्रेड सेंटीमीटर होता है ना, तो ऊपर मीटर को हंड्रेड से ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ता है ना। तो कितना आएगा यहाँ से, यहाँ से ये आएगा सोल्व करने पर minus zero point six three metre. देख रहे हो फोकल लेंथ भी नेगेटिव आ रही है, डी भी नेगेटिव, नेगेटिव ही आएगा क्योंकि वो रेसिप्रोकल की है, तो नेगेटिव वाला केस है इसलिए तो कॉन्केव लेंस है, सारी चीज़ें सेटिस्फाई कर रही है ना। तो हमें पावर यूज़ करना पड़ेगा minus zero point six five dioptre का पावर यूज़ करना पड़ेगा लेंस का, और फोकल लेंथ उस लेंथ का minus one point six metre होगा, और वो लेंस कौन सा होगा, कॉन्केव लेंस होगा, और पर्सन क्या है, मायोपिक पर्सन है, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम ही है, तो बस स्टेटमेंट बदल दिया, ठीक है। तो अब उसके अंदर अप टू कर दिया, मतलब वो जो पर्सन है, ठीक है, वो पर्सन क्या है, 1.5 सेंटीमीटर तक तो नहीं देख सकता, यहाँ नहीं देख पाएगा, लेकिन ये वाली चीज़ तो देख सकता है। तो ये वाली चीज़ नहीं ना देख पाना, पास वाली चीज़ अगर वो नहीं देख पा रहा तो वो पर्सन क्या है, हाइपरमेट्रोपिक पर्सन है, हाइपरमेट्रोपिया है उसको, है ना। तो उसके लिए कौन सा लेंस यूज़ करेंगे, कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करेंगे। फॉर्मूला हमें पता है one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ठीक है। तो वी अब क्या है, जो अब क्या किया है इसने, वो अब क्या करेगा, 25 सेंटीमीटर वाली जो भी चीज़ होगी उसको 1.5 पे शिफ्ट करना है उसको। तो u की वैल्यू कितनी आएगी, वो तो माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आएगी जो नॉर्मल आई की बात कर रहे हैं, लेकिन v की वैल्यू क्या होगी, अब इसको शिफ्ट करनी है वन पॉइंट फाइव मीटर, मतलब minus one point five metre centimetre की, यहाँ पे तो सेंटीमीटर ले लो, माइनस वन फिफ्टी सेंटीमीटर यही आएगा। वैल्यू पुट करो, वन we की वैल्यू माइनस है, माइनस वन अपॉन फिफ्टी, ठीक है, माइनस वन अपॉन यू की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फाइव, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, कितना आएगा one upon twenty five minus one upon one fifty, है ना। तो वन फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में, तो वन फिफ्टी हो जाएगा। तो कितना आएगा ये फाइव अपॉन, ठीक है, वन फिफ्टी, है ना। तो ये फाइव थ्री पे कैंसिल हो जाएगा, तो वन अपॉन थर्टी, ठीक है। तो हमारा यहाँ से फोकल लेंथ कितना आएगा, थर्टी सेंटीमीटर, पॉजिटिव आ रहा है, कौन के कॉन्वेक्स लेंस सेटिस्फाई हो रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, डायोप्टर पावर निकालना है, पावर को क्या बोलेंगे, वन अपॉन एफ। अच्छा वन अपॉन एफ कितना है, थर्टी सेंटीमीटर। मैंने बोला था अब थर्टी सेंटीमीटर आ गया, वैसे यूनिट नहीं है, ऊपर मीटर होता तो ऐसे यूनिट होता, तो इसको भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ऊपर ही ऊपर हंड्रेड सेंटीमीटर हो गया ना। तो अब कितना आएगा यहाँ से, पावर देखिए सेंटीमीटर नहीं हंड्रेड से देखेंगे तो कितना आएगा, टेन अपॉन थ्री, ठीक है, टेन अपॉन थ्री को three point three dioptre, three point three three बोल सकते हो, ऐसा यूनिट है इसलिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया ऊपर, तो पावर भी पॉजिटिव आएगी ना, तो power three point three dioptre, focal length thirty centimetre positive का, कॉन्वेक्स लेंस यूज़ किया, पर्सन को गया हाइपरमेट्रोपिक पर्सन है। अच्छा, अगर तो सेकंड क्वेश्चन हो गया। तो एक क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है कि एक पर्सन है, ठीक है, मान लो उसको दोनों क्वेश्चंस को मिला दो कि उसको 1.5 मीटर तक भी नहीं दिखता और 1.7 मीटर से ज़्यादा भी नहीं दिखता, इससे ज़्यादा भी नहीं सकता, इससे कम भी नहीं दिखता, तो क्या करेंगे, दोनों का कॉम्बिनेशन यूज़ कर दो, इससे भी निकाल दो फोकल लेंथ, उससे भी निकाल दो, बोल दो फाइव बाईफोकल लेंथ यूज होगा, उसके कॉनकेव कॉन्वेक्स लेंस होगा उसका पावर ये होगा, कॉन्वेक्स कॉनकेव लेंस होगा उसका पावर ये होगा, ठीक है। तो हमने सब तरह के डिफेक्ट देख लिए, सब तरह के डिफेक्ट के सॉल्यूशन देख लिए, चारों डिफेक्ट देख लिया ना। तो आज की क्लास में यही था। नेक्स्ट क्लास में हम जो रिफ्रैक्शन फिनोमेना है, जो आपने रिफ्रैक्शन फिनोमेना पढ़े हैं ऑप्टिक्स के, तो रिफ्रैक्शन थ्रू ए प्रिज्म, ठीक है, फिर आपने डिस्पर्जन फिनोमेना आपने शायद लोअर क्लासेस में पढ़े होंगे, तो डिस्पर्जन फिनोमेना, कलर्स का डिस्पर्ज हो जाना अलग अलग वेवलेंथ्स का, तो वो देखेंगे। फिर अपने एटमॉस्फेयर के अंदर जो फिनोमेनाज होते हैं डिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन से रिलेटेड, जो बड़ी अच्छे अच्छे फिनोमेनाज होते हैं, उन फिनोमेनाज को देखेंगे। तो कौन कौन से प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है, सनलाइट, सनसेट, उनका सनलाइट जो सनसेट है, ठीक है, या सनराइज़ है, वो अपने को रेड कलर का क्यों दिखता है, सनराइज़ हमें पहले क्यों दिख जाता है, ठीक है, जो सनराइज़ होता है और सनसेट के टाइम जो सन होता है, ठीक है, वो जो अपने को दिखता है एक्चुअली में उस पोजीशन पे होता नहीं है। तो सा, तो सारे इंटरेस्टिंग फिनोमेनाज है वो हम रिफ्रैक्शन के ही हैं, तो वो सब हम नेक्स्ट क्लास के अंदर जरूर देखेंगे, है ना।